Kejriwal का राजनीति में जब उदय हो रहा था तब Kejriwal कहते थे कि कोई भी काम मुश्किल नहीं है, सिर्फ जरूरत है मजबूत राजनीतिक इच्छा शक्ति की। रोज एक ही बात दिन में दस बार बोलते थे कि हम राजनीति को साफ और आपकी समस्या को दूर करने आए हैं। रोज एक राजनीतिक शिगुफा दिन में दस बार खुद और पूरी पार्टी दोहराती थी। दिल्ली की जनता को भी लगा कि चलो एक मौका दे दिया जाए, तो जनता ने भी खुले दिल से Kejriwal को ऐतिहासिक बहुमत दिया। फिर पंजाब की जनता ने भी Kejriwal एंड कंपनी पर भरोसा किया, लेकिन Kejriwal की राजनीतिक लालच बढ़ती गई और जिसे वो भ्रष्ट कहते थे उन्हीं के साथ हाथ मिला लिया। अब सवाल है कि Kejriwal तब गलत थे या आज, क्योंकि जनता कंफ्यूज है कि Kejriwal आज जिस कांग्रेस और उन तमाम विपक्षी दलों के साथ इंडी गठबंधन में है उनको वो कभी भ्रष्ट मानते थे। हालांकि Kejriwal अब क्या जवाब देंगे, अब तो वो खुद ही भ्रष्टाचार के मामले में घिर चुके हैं। Kejriwal ने ऐसी नीति बनाई कि पूरी आप ही उसके जद में आ गई है। Kejriwal की दो जगह सरकार चल रही है, लेकिन Kejriwal की एक गलती ने ऐसा आसार बना दिया कि पूरी Aam Admi Party पर ही बैन लग सकता है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल शराब घोटाले मामले में Arvind Kejriwal के भी फंसने की अटकलें लगाई जा रही है। इस बात की आशंका जताई जा रही है कि पूछताछ के बाद Kejriwal को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। चूंकि आरोप लगाए जा रहे हैं कि शराब घोटाले का पैसा Aam Admi Party के लिए इस्तेमाल किया गया है, Aam Admi Party को भी मामले में एक आरोपी बना दिया गया है। तो क्या अगर शराब घोटाले के आरोप सही सिद्ध होते हैं तो क्या इसका असर Aam Admi Party के अस्तित्व पर भी पड़ सकता है? सवाल उठ रहा है कि क्या शराब घोटाले में दोषी होने के बाद क्या Aam Admi Party की भी सदस्यता रद्द हो सकती है और क्या वो चुनाव लड़ने के योग्य करार दी जा सकती है? तो इसको लेकर जानकारों का कहना है कि कोई राजनीतिक दल कोई व्यापारिक फर्म या कंपनी नहीं होती, वो किसी वित्तीय लेन देन से नहीं जुड़ी होती है, लिहाजा उसे किसी वित्तीय कदाचार के लिए सीधे तौर पर दोषी नहीं ठहराया जा सकता है। लेकिन पार्टी के किसी पद पर बैठे व्यक्ति के द्वारा पैसे की लेन देन का कोई गलत कार्य किया जाता है तो उस पर आपराधिक कार्रवाई की जा सकती है। जानकारों का कहना है कि इस मामले में दोषी साबित होने के बाद उसे जेल भी जाना पड़ सकता है। जानकारों का कहना है कि किसी राजनीतिक दल को मान्यता चुनाव आयोग में दर्ज नियमों के आधार पर दी जाती है। सभी राजनीतिक दलों के लिए चुनाव आयोग के जनप्रतिनिधित्व कानून का पालन करना अनिवार्य होता है। यदि कोई राजनीतिक दल पीपुल्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन एक्ट का उल्लंघन करता है तो उसकी मान्यता रद्द की जा सकती है, लेकिन ये कार्य चुनाव आयोग के द्वारा ही किया जा सकता है। कोई अन्य संस्था इस पर कोई निर्णय नहीं ले सकती। जानकारों का कहना है कि अगर एक राजनीतिक दल के तौर पर कोई गलत निर्णय लिया गया है तो इसके लिए उस पर विभिन्न कानूनी प्रावधान लागू होते हैं। ऐसे मामले में पार्टी को एक आरोपी बनाया जा सकता है और पार्टी का अध्यक्ष या राष्ट्रीय संयोजक पार्टी की तरफ से अदालत में पेश हो सकता है और पार्टी की तरफ से अपने बचाव में दलीलें पेश कर सकता है। अगर पार्टी पर दोष साबित हो जाता है तो अदालत इस दोष सिद्धि को ध्यान में रखते हुए चुनाव आयोग से अपेक्षित कार्रवाई करने का निर्देश दे सकता है। ऐसे में अब पार्टी के मुखिया होने के नाते Arvind Kejriwal सवालों के घेरे में हैं और ED उनसे पाई पाई का हिसाब मांगेगी, क्योंकि आरोप है कि शराब घोटाले के पैसे का इस्तेमाल चुनाव प्रचार में पार्टी के लिए ही किए गए थे।
Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।